अवैध रेत परिवहन के लिए सिंध नदी पर बने कच्चे पुल को पुलिस ने तोड़ा, जब्त की तीन ट्राली। नमस्कार दोस्तों, मैं रतन सिंह और आप सभी का Trigger Newz में स्वागत है। मध्य प्रदेश के भिंड जिले में सिंध नदी से रेत के अवैध खनन, परिवहन और भंडारण पर रोक लगा पाने में पुलिस प्रशासन और mining विभाग लगातार नाकाम साबित हो रहा है। वहीं पुलिस अपनी नाकामी को छिपाने के लिए महीने में एक दो कार्रवाई कर अपनी पीठ भी थपथपाने से भी पीछे नहीं रहती है। ऐसी ही रेत माफिया के खिलाफ भिंड पुलिस ने कार्रवाई की है। न्याय गाँव और रोन थाना पुलिस ने संयुक्त रूप से छापामार कार्रवाई करते हुए कहकारा गांव के पास रेत निकालने के लिए बनाए गए अवैध कच्चे पुल को जेसीबी मशीन से नष्ट किया गया। साथ ही रेत के अवैध परिवहन कर रहे तीन ट्रैक्टर ट्राली पकड़े गए। हेडक्वार्टर डीएसपी अरविंद शाह ने मीडिया को बताया कि मुखबरी सूचना मिली थी कि न्याय गांव थाना इलाके के ककारा गांव में सिंध नदी के ऊपर रेत के अवैध उत्खनन और परिवहन के लिए रेत माफिया ने अवैध रूप से कच्चा मिट्टी का पुल बना लिया। इस सूचना पर कार्रवाई करते हुए रौन और न्याय गांव थाना प्रभारी को मौके पर कार्रवाई के लिए भेजा गया। रात में पुलिस को पुल पर रेत से भरे हुए तीन ट्रैक्टर ट्राली मिले। इन ट्रैक्टरों के चालकों से रेत के संबंध में रॉयल्टी मांगी गई तो वे दिखा नहीं पाए। इसके बाद ट्रैक्टर ट्रॉली को पकड़कर न्याय गांव थाना परिसर में खड़ा करवा दिया गया। इस मामले में अग्रिम कार्रवाई के लिए mining विभाग को सूचित किया गया है। वहीं इस कार्रवाई में हर बार की तरह इस बार भी रेत का अवैध खनन करने वाला माफिया पुलिस के पहुंचने से पहले ही फरार हो गया। वहीं मेहगांव थाना पुलिस ने भी बिना रॉयल्टी के अवैध रेत का परिवहन कर रहे ट्रॉली को पकड़कर mining विभाग को सुपुर्द कर दिया। हालांकि भिंड में जब भी रेत माफिया के खिलाफ कार्रवाई होती है तो वह पुलिस विभाग ही करता है। Bureau report, Trigger Newz.